नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं HT MEDIA LTD के बारे में। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं रिजल्ट को। आपके सामने जो रिजल्ट है वो है कंसोलिडेटेड, जो आंकड़े हैं वो है लाख में। सबसे पहले रिजल्ट के फॉर्मेट को समझ लेते हैं। जो सबसे लास्ट में आपको कॉलम दिखाई दे रहा है वो मार्च बीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं। जो सेकंड नंबर पे कॉलम है वो दिसंबर बीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो सबसे पहले कॉलम दिखाई दे रहा है वो मार्च इक्कीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं। तो बात करते हैं टोटल इनकम की। मार्च बीस क्वार्टर में इनकम थी बावन हज़ार पाँच सौ बारह लाख की, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में हो गई उनतालीस हज़ार एक सौ पैंसठ लाख की और मार्च इक्कीस क्वार्टर में ये इनकम हो गई उनतालीस हज़ार आठ सौ तैंतीस लाख की। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं इनकम को तो मार्च बीस से मार्च इक्कीस में हमें इनकम घटती हुई नजर आ रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनकम की, यानी कि दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस की, तो यहाँ भी हमें जो है इनकम में वृद्धि दिखाई दे रही है। तो ईयर ऑन ईयर में इनकम घटी है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इनकम बढ़ी है। अब हम एक्सपेंसेस को देख लेते हैं। तो मार्च बीस क्वार्टर में एक्सपेंसेस थे उनचास हज़ार उनतीस लाख के, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में हो गए सैंतीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर लाख के और मार्च इक्कीस क्वार्टर में ये सैंतीस हज़ार चार सौ पाँच लाख के हो गए। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं मार्च बीस से मार्च इक्कीस की परफॉर्मेंस को, यानी ईयर ऑन ईयर को, तो यहाँ पर हमें एक्सपेंसेस घटते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर की, तो यहाँ भी एक्सपेंसेस घटे हैं। तो ईयर ऑन ईयर में इनकम घटी है और एक्सपेंसेस भी घटे हैं। बात करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की। सिक्स नंबर का पॉइंट है profit oblique loss before tax. March quarter बीस में इक्कीस हज़ार पाँच सौ तीन लाख के लॉस थे, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में बारह सौ नब्बे लाख के प्रॉफिट हुए और मार्च इक्कीस क्वार्टर में दो हज़ार एक सौ ग्यारह लाख के प्रॉफिट हुए। तो यहाँ पर अगर हम ईयर ऑन ईयर में देखते हैं, यानी कि मार्च बीस से मार्च इक्कीस में, तो हमें कंपनी जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे नजर आ रहे हैं, क्योंकि कंपनी लॉस से प्रॉफिट दिखा रही है। वहीं अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर की, तो यहाँ भी हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब हम एट्थ नंबर पॉइंट को देख लेते हैं, profit oblique loss for the period को, यानी कि नेट प्रॉफिट को। तो मार्च क्वार्टर बीस में अठारह हज़ार सात सौ चार लाख के लॉस थे, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में एक हज़ार तैंतीस लाख के प्रॉफिट में कन्वर्ट हुए और मार्च इक्कीस क्वार्टर में ये दो हज़ार पाँच लाख के प्रॉफिट्स हुए। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो हमें मार्च बीस से मार्च इक्कीस में कंपनी लॉस से प्रॉफिट में आती हुई नजर आ रही है। वहीं अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस की, यानी दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस की परफॉर्मेंस की, तो वहाँ भी हमें प्रॉफिट बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ओवरऑल अगर रिजल्ट्स को देखते हैं तो रिजल्ट काफ़ी शानदार नजर आए हैं, क्योंकि कंपनी के जो लॉस थे वो हम प्रॉफिट में कन्वर्ट हो गए हैं। कंपनी के एसेंशियल्स को देख लेते हैं तो कंपनी का मार्केट कैप है छह सौ उनतीस दशमलव पाँच आठ करोड़, यानी कि स्मॉल कैप कंपनी है। नंबर ऑफ शेयर जो मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं वो है तेईस दशमलव दो सात करोड़। शेयर के अगर पीबी रेशियो की बात करते हैं तो जीरो दशमलव पाँच सात का है। डिविडेंड यील्ड जीरो प्रतिशत का है, यानी कंपनी जो है कोई डिविडेंड नहीं देती है। कैश रिजर्व की बात करते हैं तो सैंतालीस दशमलव तीन छः करोड़ के कैश रिजर्व हैं। प्रमोटर्स की होल्डिंग उनहत्तर दशमलव पाँच एक प्रतिशत की है। सेल्स ग्रोथ जो है वो माइनस चार दशमलव आठ पाँच प्रतिशत का है और आर ओ सी जो है वो माइनस छः दशमलव एक तीन प्रतिशत का है।
एंटरप्राइज वैल्यू की बात करते हैं तो एक हज़ार दो सौ तिरपन दशमलव जीरो तीन करोड़ की एंटरप्राइज वैल्यू है। शेयर के अगर हम फेस वैल्यू की बात करते हैं तो वो दो रुपये है और बुक वैल्यू सैंतालीस दशमलव सात छः रुपये है। कंपनी के कर्जे की बात करें यानी डेप्ट की तो छः सौ सत्तर दशमलव आठ एक करोड़ के कर्जे हैं, जो कि कैश रिजर्व से तो ज़्यादा है ही, मार्केट कैप से भी ज़्यादा के दिखाई देते हैं। ई पी एस माइनस आठ दशमलव सात दो रुपये है, आर ओ ई माइनस सत्रह दशमलव आठ चार का है और प्रॉफिट ग्रोथ माइनस इक्यानवे दशमलव तीन जीरो प्रतिशत का है। लास्ट ट्रेडिंग प्राइस की बात करते हैं तो सत्ताईस रुपये का शेयर है। लास्ट ट्रेडिंग डे की परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो माइनस एक दशमलव चार छः प्रतिशत के रिटर्न्स हैं, यानी कि कंपनी का परफॉर्मेंस नेगेटिव रहा। बात करते हैं अगर बावन हफ्तों के सबसे उच्चतम स्तर की यानी कि 52 वीक्स हाई की, तो वो है तीस रुपये साठ पैसे, जो कि 25 मई 2021 को बना था। और अगर हम 52 वीक्स लो की बात करते हैं यानी बावन हफ्तों के सबसे निम्न स्तर की, तो वो ग्यारह रुपये सत्तर पैसे है, जो कि उनतीस जुलाई 2020 को बना था। अब हम देख लेते हैं डिलीवरेबल क्वांटिटी का प्रतिशत, तो वो है चौबीस दशमलव तीन चार का, यानी कि जितने भी शेयर लास्ट ट्रेडिंग डे पर ट्रेड हुए थे उसमें से लगभग चौबीस प्रतिशत की डिलीवरी शेयर होल्डर्स के द्वारा उठाई गई है। तो डिलीवरेबल क्वांटिटी भी ठीक नजर आ रही है। बात करते हैं पिछले चार वर्षों की परफॉर्मेंस को, तो 2017 में कंपनी का रेवेन्यू था दो दशमलव छः आठ हज़ार करोड़, जो कि 2018 में दो दशमलव पाँच नौ हज़ार करोड़ हो गया। 2019 में ये दो दशमलव चार तीन हज़ार करोड़ हुआ और 2020 में ये दो दशमलव तीन तीन हज़ार करोड़ हो गया। तो यहाँ पर अगर हम पिछले चार वर्षों के रेवेन्यू को देखते हैं तो हमें इसमें लगातार कमी होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं इनके प्रॉफिट एंड लॉस की कंपनी के, तो 2017 में जो कंपनी के प्रॉफिट थे वो तो जीरो दशमलव एक सात हज़ार करोड़, 2018 में ये प्रॉफिट बढ़ गए और जीरो दशमलव तीन एक हज़ार करोड़ के हुए। 2019 में कंपनी प्रॉफिट से लॉस में आई और माइनस जीरो दशमलव जीरो एक हज़ार करोड़ के लॉस हुए और 2020 में ये लॉसेस बढ़े और माइनस जीरो दशमलव दो दो हज़ार करोड़ के लॉस हो गए। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो हमें कंपनी का परफॉर्मेंस डाउन होते हुए नजर आ रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न को देख लेते हैं। प्रमोटर्स की होल्डिंग जून बीस में थी उनहत्तर दशमलव पाँच एक प्रतिशत, जो कि मार्च इक्कीस में भी बनी हुई है। एफ I S की होल्डिंग्स तीन दशमलव नौ आठ से घटकर दो दशमलव सात एक प्रतिशत की हो गई है। डी I S की होल्डिंग चार दशमलव सात नौ प्रतिशत थी, जो कि बनी हुई है। पब्लिक होल्डिंग की बात करते हैं तो बीस दशमलव सात नौ प्रतिशत से बाईस दशमलव जीरो छः प्रतिशत हुई है, तो पब्लिक होल्डिंग में वृद्धि हुई है। वहीं अदर होल्डिंग को देखते हैं तो जीरो दशमलव नौ चार प्रतिशत जो थी वो अभी भी बनी हुई है। तो इस प्रकार अगर हम रिजल्ट्स की बात करते हैं तो हमें काफ़ी शानदार रिजल्ट्स दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि कंपनी के जो परफॉर्मेंस है वो ईयर ऑन ईयर में बेहतर हुई है। कंपनी के जो प्रॉफिट हैं वो ईयर ऑन ईयर में काफ़ी अच्छे आए हैं। जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।